अस्सलाम वालेकुम। 10th class chemistry chapter number 13, chapter का नेम है बायोकेमिस्ट्री। इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे MCQs को।
Molecular formula of stearic acid is, stearic acid का मॉलिक्यूलर फार्मूला है, याद रखिएगा स्टीरिक एसिड 17 से निकला है, इसमें कार्बन एटम होंगे 17, हाइड्रोजन एटम जो होते हैं ना वो कार्बन का डबल करके एक ऐड करना है, 17 17 34 और एक 35। आगे हमारे पास फंक्शन को सी ओ ओ एच चेक कर रहे हैं, ये फार्मूला जिसमें होगा वो हमारे पास स्टीरिक एसिड का होगा, 17 35 और सी ओ ओ एच। तो करेक्ट आंसर हमारे पास बनेगा बी वाला, लेकिन यहाँ पे आपने एक छोटी सी करेक्शन कर लेनी है, यहाँ पे 34 नहीं आएगा, यहाँ पे 35 आएगा, सही है। ये थोड़ा सा एमसीक्यू बनाने में मिस्टेक हुई है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा C seventeen H thirty five C O O H, ये हमारे पास स्टीरिक एसिड का। इसके अलावा एक और भी एमसीक्यू पास पेपर में आ चुका है, पाल्मेटिक एसिड का पूछता है। पाल्मेटिक एसिड का फार्मूला हमारे पास ए वाला होगा, ये वाला सी पंद्रह H thirty one C O O H. तो इस लिहाज से अगर देखा जाए C seventeen H thirty five C O O H is a correct one. Rancid butter has, जो रेंसिड बटर होता है यानी कि जो बासी मक्खन होता है उसकी स्मेल होती है, पंजेंट स्मेल, पंजेंट स्मेल होती है जो आपको अंदर जाके चुभे, लेकिन ऐसी नहीं होती। फॉल स्मेल, जिस तरह एक बुसी हुई चीज़ होती है ना, सेम इसी तरह की स्मेल को हम फॉल स्मेल कहते हैं। तो बी एम सी क्यू करेक्ट है। नो स्मेल यानी स्मेल तो कुछ ना कुछ होती है। रोटन एग जिस तरह अंडा खराब हुआ हो उसकी स्मेल उस तरह की नहीं होती। इसमें जो बी एम सी क्यू है ये करेक्ट वन है। Plants produces by the photosynthesis process, पौधे इनमें से कौन सी चीज़ फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के जरिए से तैयार करते हैं? तो आपने इक्वेशन पढ़ी होगी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर आपसे मिलता है, मिलने के बाद ग्लूकोज बनता है, C six H twelve O six बनता है और साथ में ऑक्सीजन गैस बन रही होती है। तो ये वाली जो चीज़ बन रही होती है ये हमारे पास ग्लूकोज है, ये क्या हमारे पास ग्लूकोज है। इसमें जो करेक्ट आंसर है ए एम सी क्यू है fructose, B M C Q sucrose, D C M C Q है ग्लूकोज और डी एम सी क्यू है माल्टोज। तो correct one is C, glucose बन रहा होता है basically. Fructose contain group, fructose में इनमें से कौन सा ग्रुप होता है? अल्कोहलिक ग्रुप होता है, कीटोनिक ग्रुप होता है, अल्काइल ग्रुप होता है और एल्डिहाइड ग्रुप होता है। याद रखिए फ्रक्टोज हमेशा कीटोनिक ग्रुप होता है। अगर आप यहाँ पे फ्रक्टोज की स्ट्रक्चर भी ड्रा कर लो, 1 2 3 4 5 और 6, यहाँ पे हमारे पास कीटोनिक ग्रुप लगा था, ये वाला ग्रुप, ये वाला ग्रुप याद रखिएगा, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे निकाल के लिखूंगा ना तो ये ग्रुप ये वाला बनेगा, और ये वाला जो ग्रुप होता है ये हमारे पास कीटोनिक ग्रुप होता है। तो मतलब कीटोन हमारे पास फ्रुक्टोज के अंदर पाया जाता है। अल्कोहलिक ग्रुप इसमें नहीं होता, अल्काइल ग्रुप में नहीं होता, अल्डिहाइड, देखो अल्काइल ग्रुप होगा R bond R. Aldehyde group होता है जिसमें एक साइड पे सी डबल बॉन्ड ओ और एक साइड पे हाइड्रोजन लगा। और एल्डिहाइड, ये एल्डिहाइड का फार्मूला, ये वाली चीज़ हमारे पास क्या है, एल्डिहाइड, अल्काइल ग्रुप आ गया। और अल्कोहलिक ग्रुप कौन सा होता है, बॉन्ड ओ एच, ये वाला ग्रुप हमारे पास अल्कोहलिक ग्रुप होता है। सही, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है कीटोनिक ग्रुप। बेसिकली हम फ्रुक्टोज को कहते हैं ये penta hydroxy ketone. Carbohydrates are synthesized by plant through. Carbohydrate पौधे तैयार कर रहे होते हैं किसके जरिए से? ए एम सी क्यू है रेस्पायरेशन, सांस लेने के जरिए से, बी एम सी क्यू है फोटोसिंथेसिस के जरिए से, डी एम सी क्यू है डीहाइड्रेशन। डीहाइड्रेशन बेसिकली कहते हैं रिमूवल ऑफ वाटर को, और डी एम सी क्यू है इवेपोरेशन। जिसमें जो करेक्ट आंसर है वो है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस के जरिए से पौधे अपने अंदर कार्बोहाइड्रेट्स को प्रिपेयर कर रहे होते हैं। General formula of carbohydrates is, carbohydrate का जनरल फार्मूला होगा तो जनरल फार्मूला याद रखिए कार्बोहाइड्रेट का होता है सी एन एच टू ओ और यहाँ पे दोबारा फिर एन आएगा। मतलब यहाँ पे छोटी सी एक मिस्टेक है, यहाँ पे सिक्स नहीं आना, यहाँ पे बेसिकली एन आना है। तो ये हमारे पास करेक्ट फार्मूला है। तो ये नीचे वाला भी इनकरेक्ट है, बी वाला, सी वाला भी इनकरेक्ट है और डी वाला भी इनकरेक्ट है। ए वाला करेक्ट है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी करेक्शन कर लीजिएगा, C N H two O N है।